हाई, वेलकम तु विया लेर्नर्स, हम आपके लिए उनलाइन टीशन शुरू कर रहे हैं, जिसमें क्लास्टर मैट्स के सारे चाप्टोस टेली अप्लोड करेंगे, रेगुलर अप्डेट्स के लिए हमारी चानल को सब्स्ट्राइब करके नोटिफिकेशन बल बटन दबाएं मुरोबर हर वीडियो के आन में आपके लिए कुछ कोश्चन होंगे, जिनका प्रमेट में रिपलाइ ज़रू करें, वह यह स्टार्ट करते हैं आज के क्लास् अब हम जो टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं यह है पाइथोगोरस थेओरम, देखिए यह थेओरम हमें ग्रेट ग्रीक मैंटेमेटेशन ने दिया था, according to this, in a right triangle, यदि हमारे पास कोई एक राइट ट्राइंगल है, then the square of the hypotenuse is equals to the sum of the squares of other two sides, देखिए हम जानते हैं, राइट triangle में हमारे पास एक 90 degrees का angle होता है, उस 90 degrees के angle के opposite जो side होती है, उसको हम hypotenuse क्याते हैं, so according to this theorem, hypotenuse जो है, उसका e square is equals to perpendicular square plus b square, that means, इस triangle में hypotenuse कौन सा है, a, b, so a, b square is equals to, here perpendicular is b, c, so b, c square plus, here base is a, c, so this is a, c square, देखिए हम पाइटोगरोस theorem को इस तरीके से भी देख सकते हैं, it can be rephrased as, the area of the square described upon the hypotenuse of a right triangle is equal to the sum of the areas of the squares described upon the other two sides, हमे दी एक राइट ट्रेंगल ट्रेंगल लेते हैं, और इसके तीनों जो साइट से, that is, hypotenuse, perpendicular और base, इन तीनों पर हम एक एक square ट्राउ कर देते हैं, तब, जो square हम पर्पेंडिकुलर पर ट्राउ किया हैं, और जो square हमने इसके बेस पर ट्राउ किया हैं, उन दोनों का एरियास को एदी हम एड़ कर देते हैं, then this is equals to the area of the square जो हमने इसके, hypotenuse पर ट्राउ किया है, देखे, पर्पेंडिकुलर पर जो हमने square द्राउ किया, उसका area है 16 square units, और base पर जो square है, उसका area है 9 square units, इन दोनों को यह दी हम एड़ करते हैं, then that is 25 square units, और यह है, देखे, जो square हमने draw किया है, इसके, hypotenuse पर उसका area भी, देखे, 25 square units है, इसको हम और भी देख सकते हैं, यह देखे, हर बार यही हम देखेंगे, the great Indian mathematician बुद्धियान ने भी हमें एक theorem इसी जैसा दिया, according to that, the diagonal of a rectangle, यदि हम एक rectangle लेते हैं, और उसका जो diagonal होगा, it produces by itself the same area as produced by its both sides, that is length or breadth, इसका मतलब, यदि हम एक rectangle लेते हैं, और उसका जो diagonal होगा, उसका जो area होगा, that will be equals to, इसका जो length or breadth, इसका जो area होगा, उसके बराबर होगा, और यह जो चीज इन्हों ने कहीं है, बुद्धियान ने, और जो अभी हमने, पाइथोगरस ठीयोरम में देखी, यह दोनों चीजे एक ही है, बुद्धियान ने हमें यह सेम चीज को rectangle के हिसाब से बताया, that is diagonal of rectangles में बताया, और वही पाइथोगरस ने हमें right angle triangle में बताया, देखिये, दोनों चीजे एक ही है, यह rectangle में, यह जो diagonal है, basically यह है, क्या देख और यह हो गई हमारी length और यह हो गई हमारी breadth, यह दोनों theorem's एक ही है, आई याद देखते हैं आज के सवाल, आप जलदे से comment में इनके reply करें, मुरवर हमारे channel को subscribe करके notification bell बटन दबाएं, so that आपको हमारे videos के updates मिलते रहें, so आज के लिए यही तक, see you in the next class, thank you.